नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल Haryana Kaushal में। जी हाँ साथियों, जो चार साल की जो गारंटी बनाई गई है उस पर बहुत से सवाल उठे हैं जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। साथियों, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लें। देख लीजिए साथियों, देश का नंबर वन अखबार है हिसार भास्कर। हिसार भास्कर के अंदर वही खबर देते हैं साथियों, ये किसी के कोई दबाव में नहीं है। एक नंबर सबसे अच्छा अखबार ये भास्कर अखबार है साथियों। ये देख लीजिए, इन्होंने साफ साफ जाहिर कर दिया है कि सीएम बोले कि अग्निवीरों को नौकरी की गारंटी देंगे ग्रुप सी या पुलिस के अंदर। तो इस बात का तो आपको पता ही चल गया होगा कि सीएम साहब ने गारंटी ले ली है इनकी कि अग्निपथ जो भी आएंगे वो चार साल के बाद उनको हम नौकरी दे देंगे। सबसे पहला सवाल तो युवाओं का यही मन में है साथियों कि चार साल के बाद क्या दोबारा मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी आएंगे? पहला और सबसे बड़ा सवाल तो यही बनता है कि आज उन्होंने घोषणा कर दी तो चार साल बाद में अगर कोई दूसरा मुख्यमंत्री आ गया और उसने मना कर दिया तो क्या जवाबदारी होगी? क्या चार साल के बाद में यही सोचते हैं कि यही मुख्यमंत्री आएगा? सबसे पहला बड़ा सवाल तो यही है। दूसरा ये देख लीजिए, इन्होंने ये उठा दिया कि हर साल ग्यारह हज़ार से कम नौकरियां दे रही सरकार, तो कैसे एडजस्ट होंगे अग्निवीर? अग्निवीर चार साल बाद नौकरी की गारंटी मांगेंगे और ग्रुप सी के लिए अभी से दस लाख युवा कतार में हैं। तो ये देख लीजिए साथियों, बहुत ही बड़ी खबर इन्होंने लिख दी है। ये कह रहे हैं कि दस लाख युवा तो अभी से हैं कतार में और ग्रुप डी के ये अलग हो गए, तो अभी एक पॉइंट छियासी पूर्व सैनिक ही नौकरी पा रहे हैं, एक पॉइंट छियासी प्रतिशत ही। ये देख लीजिए साथियों, सरकार ने पॉलिसी बनाई तो कोर्ट में हो सकती है चैलेंज। ये जो पॉलिसी अगर सरकार बनाती है तो भी कोर्ट में भी चैलेंज हो सकती है। पूर्व सैनिकों के लिए कितनी सैलरी, प्रदेश में अभी तक कितने पद खाली, ग्रुप सी पुलिस में कितनी Vacancy हैं, सरकारी नौकरियां कितनी दे रही है, भर्ती की रफ्तार धीमी क्यों है। ये देख लीजिए, क्या अग्निवीरों को नौकरी की गारंटी की पॉलिसी बन सकती है? तो ये देख लीजिए साथियों, बहुत से सवाल इस पर उठ चुके हैं। जैसे मान लो कि मनोहर लाल जी इस पर कोई पॉलिसी बना देते हैं तो इस पर भी बड़ी वो, ये देख लीजिए, सैनिकों का ग्रुप सी व डी में पच्चीस प्रतिशत कोटा था जो चौदह प्रतिशत रह गया है। ये भर्ती प्रक्रिया बनी सांप सीढ़ी का खेल। ये देख लीजिए साथियों, इन्होंने पूरी छाप दी है कि एक सांप सीढ़ी की तरह ये भर्ती बन गई है। ये देख लीजिए, भर्ती रद्द, ज्वाइनिंग, ये देख लीजिए गड़बड़ी, संशोधन, परीक्षा रद्द, सारी डिटेल उन्होंने दी है साथियों इसके अंदर। और ये देख लीजिए, आगे ये बता रहे हैं कि अग्निवीरों को सरकारी नौकरी की गारंटी पूरा करना आसान नहीं।
सरकार इन्हें ग्रुप सी व पुलिस में मौके देने की बात कही तो ग्रुप सी के लिए अभी दस पॉइंट पंद्रह लाख से ज़्यादा युवा कतार में हैं। नौ से दस हज़ार कर्मचारी रिटायर होते हैं, जिनमें करीब चार हज़ार ग्रुप सी होते हैं। प्रदेश में सालाना चार से पाँच हज़ार युवा फौज में जाते हैं। ऐसे में तीन साढ़े तीन हज़ार अग्निवीर हर साल लौटे तो चार हज़ार पदों पर सिर्फ इन्हें नौकरियाँ देना मुश्किल होगा। अगर सरकार कोई ऐसी नीति बनाती है जिससे बाकी युवाओं के हित में प्रभावित होंगे तो मामला कोर्ट में भी फंस सकता है। जी हाँ साथियों, देख लीजिए, बहुत से सवाल इस पर उठ चुके हैं। ये पता नहीं कहाँ से तो पॉलिसी बनाते हैं और कौन इनको बताने वाला होता है। अग्निवीरों की स्थायी नौकरी का कोटा पचास प्रतिशत बढ़ सकता है। ये देख लीजिए साथियों, ये नई पॉलिसी अब आ सकती है इसके बारे में। तो आप तक सिर्फ एक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचानी थी और अगर आपको ये पूरी खबर पढ़नी है साथियों तो अपना Teligram channel वहाँ पे मैं डाल दूँगा, वहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। तो ये आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।